एक और नई सुबह हमारे वही घटिया से घर में। एंड गाइस आप अभी सोच रहे होंगे कि मेरे घर में इतनी भीड़ क्यों हो रही है? तो गाइस भीड़ इसलिए हो रही है क्योंकि आज एक बहुत खास दिन है। मेरे लिए नहीं, bagha के लिए। आज bagha का हैप्पी बर्थडे टू यू है। तभी तो गाइस मैंने bagha के लिए यहाँ पर हैप्पी बर्थडे bagha लिखवाया है और पूरे घर को अच्छे से सजाया है। अरे ओ भाई, बाबूजी के कमरे में कहाँ जा रहा है? चल नीचे उतर। अगर बाबूजी को मालूम पड़ गया ना, तेरी वाट लगा देंगे। असल में गाइस ये सब bagha के दोस्त हैं और इन्होंने मेरे घर में कतई तबाही मचा रखी है। वैसे तो गाइस मैंने इनको आज शाम को बुलाया था, लेकिन ये लोग तो कल रात से आ गए और कल से ही इन्होंने मेरी नाक में दम करके रखा है। इन लोगों की वजह से कल रात मुझे यहाँ मच्छरों में सोना पड़ा, क्योंकि कल रात ये लोग मेरे कमरे में घुस के नाच रहे थे और ऊपर से जेठिया भी उनके साथ मिला हुआ था। गाइस मैं बता रहा हूँ, ये bagha के दोस्त bagha से भी ज्यादा बदमाश हैं। ये देखो इसको, यहाँ खड़े होके मेरे फ्रिज पे सुसु कर रहा है और मेरे को देख के भाग भी गया। ओ भाई लोगों नीचे चलो, पार्टी नीचे है या ऊपर थोड़ी ना है।
I am not interested यार, मुझे सुनना ही नहीं है।
अरे यार ये तो मानने के लिए तैयार ही नहीं है। गाइस अब तो एक काम करते हैं, इनको यहीं पड़े रहने देते हैं और नीचे चल के पार्टी चालू करते हैं। देखना जैसे ही पार्टी चालू होगी ना, ये सब लोग नीचे आ जाएंगे। गाइस ये bagha के दोस्तों को तो मारो गोली, आप लोग तो यहाँ देखो। ये देखो मैंने यहाँ फ्लोर को भी अच्छे से डेकोरेट करवाया है और स्पेशली bagha के लिए डीजे भी बुलवाया है, जो मुझे काफी ही महंगा पड़ा है। वैसे तो मेरे को ये डीजे वाले को बुलवाने का मन नहीं था, लेकिन मुझे bagha ने धमकी दे दी कि अगर डीजे नहीं आया तो फिर वो घर का काम नहीं करेगा, इसलिए मुझे जबरदस्ती बुलवाना पड़ा। इसकी वजह से मुझे मेरा प्यारा सोफा भी बाहर रखना पड़ा। लेकिन चलो ठीक है, एक ही दिन की बातें सह लेंगे। वैसे ही अपना बर्थडे बॉय है कहाँ? मेरे को उसको साढ़े दो बर्थडे बॉय मारने हैं, क्योंकि गाइस अपना bagha पूरे साढ़े दो साल का हो गया है। ओए bagha मेरे दोस्त, जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं।
Thank you.
ये ले तेरे बर्थडे बॉम्ब, एक दो और ढाई। चलो भाई बर्थडे बॉम्ब भी मार लिया, पार्टी चालू करते हैं। मैंने बोला था ना गाइस ये bagha के दोस्त भी पार्टी का नाम सुनते से ही नीचे आ जाएंगे। देखो आ गए। चल डीजे वाले बाबू गाना बजा दे।
कैम पार्टी।
अरे ओ कैम्प पार्टी, टाइम पास मत कर यार, गाना बजा।
रुको जरा, सबर करो।
अबे यार कैसा आदमी है, बर्थडे खत्म होने के बाद बजाएगा क्या? एक काम करे, बर्थडे सॉन्ग वाली सीडी पकड़ और यही बजा दे। चलो गाइस तैयार हो जाओ, अब पार्टी चालू होने वाली है। चलो भाई नाचो नाचो, आज तो मैं इतना नाचूंगा जब तक मेरी धोती नहीं फट जाए। चल भाई बनकर बस बहुत नाच लिए, वैसे भी मेरी धोती फटने में आ गई है। चलो भाई नाच गाना भी हो गया, फटाफट से फ्रिज में से bagha के लिए केक निकाल लेते हैं और उसको बोल के केक भी कटवा लेते हैं। ओके मैंने ये केक मोमबत्ती के पास रख दिया है। चल bagha फटाफट से केक काट दे।
मैं तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूँ।
ठीक है भाई तेरी मर्जी, मैं ही काट देता हूँ। चलो भाई अपने लिए अच्छा है, सबसे बड़ा केक का बाट अपन ही गटक लेंगे। थोड़ा सा केक bagha को भी दे देते हैं, वरना ये bagha के दोस्त सारा केक चट कर जाएंगे। ये ले bagha तेरे बर्थडे का केक, बस जरा सा और केक खा लेता हूँ। आइला केक कहाँ गया? लगता है ये bagha के दोस्त सारा केक चट कर गए। चलो भाई पार्टी खत्म हो गई, निकलो यहाँ से अब।
नहीं।
लगता है ये लोग ऐसे आसानी से जाने नहीं वाले, इनको जबरदस्ती निकालना पड़ेगा। चलो भाई निकलो यहाँ से यार, ये मेरा घर है, कोई अनाथ आश्रम नहीं है। ओके इस बड़ी मुश्किल के बाद मैंने bagha के सारे दोस्तों को भी भगा दिया है। अब मेरे हिसाब से पार्टी को यहीं एंड करना चाहिए। अरे नहीं एक सेकेंड, मैंने बम तो फोड़ी ही नहीं यार, मैं स्पेशली रॉकेट लेके आया था। ओके गाइस मैंने पॉकेट में से रॉकेट निकाल लिए हैं, अब इसको अपन ये bagha के खेत में फोड़ते हैं। ओहो भाई बहुत मजा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है। चलो भाई रॉकेट भी खत्म, इसके साथ पार्टी भी यहीं खत्म। चल bagha वापस से काम पे लग जा, काम पे जाने का बोला था ये क्या दे दिया। अरे सेठ जी मेरा गिफ्ट तो दो। अरे हाँ यार ये बागेश्वर को गिफ्ट भी तो देना है, लेकिन मेरे को समझ ही नहीं आ रहा इसको मैं क्या गिफ्ट दूं।
मैंने आप लोगों से पूछा था कि मैं bagha को क्या गिफ्ट दूं, तो आप लोगों ने तो ऐसी चीजें बताई जो खरीदना मेरी औकात से एकदम बाहर है। कोई बोला उसको आईफोन थर्टीन दिला दो, कोई बोला उसको गाड़ी बंगला दिला दो, और एक ने तो बोला उसको टट्टी दिला दो। अरे गाइस टट्टी क्या कोई गिफ्ट देने की चीज है? सही में यार आप कमेंट सेक्शन में कुछ भी लिख देते हो, इससे अच्छा तो आप सब्सक्राइब कर दो। छोड़ दे, अपन तो एक काम करते हैं, bagha से ही पूछ लेते हैं उसको क्या चाहिए। बोल bagha क्या चाहिए, जो मांगना है मांग ले। अब क्या दे दिया? सेठ जी मुझे ट्रैक्टर खरीद के दो वरना मैं खेती नहीं करूंगा। अरे यार मैं तो मजाक कर रहा था, इसने तो सही में ट्रैक्टर मांग लिया। मेरे को तो लगा था कि दो रुपए की चॉकलेट मांगेगा, लेकिन ये bagha ने तो काफी ही भारी डिमांड कर दी। अब मैं उसको मना भी नहीं कर सकता, क्योंकि अगर मैंने उसको ट्रैक्टर खरीद के नहीं दिया तो फिर वो खेती बंद कर देगा, और अगर उसने खेती बंद कर दी तो फिर मुझे खाना नहीं मिलेगा, और अगर मुझे खाना नहीं मिला तो मैं तो टपक जाऊंगा। कि हाँ यार अब मैं ट्रैक्टर खरीदने के पैसे कहाँ से लाऊं, क्योंकि मेरा सारा पैसा तो वो जेठे को आईफोन दिलाने में लग गया। लगता है मुझे अब चोरी करना पड़ेगी। सॉरी minecraft के भगवान, मुझे माफ कर देना, पापी पेट का सवाल है। तो फिर चलो चलते हैं चोरी करने। लेकिन एक सेकंड, मेरी बाइक का चले गई, कहीं जेठे फिर से तो मेरी बाइक लेके नहीं चले गया। अरे नहीं दया, अपनी बाइक तो एक गैराज के छत पर है, लेकिन अपनी बाइक वहाँ कैसे पहुंच गई? जरूरी bagha के दोस्तों का काम होगा। लेकिन यार अब मैं अपनी बाइक को नीचे कैसे उतारूं? छोड़ो यार, अपन एक काम करते हैं, सरकारी ट्रेन पकड़ते हैं और चोरी करने के लिए निकलते हैं, क्योंकि वैसे भी चोरी करने के बाद अपने को वहाँ से ट्रैक्टर पे आना है। ओके गाइस, हम पोर्टल के बाहर तो आ गए हैं, लेकिन मैंने आपको अभी तक ये तो बताया नहीं कि हम चोरी करने कहाँ जा रहे हैं। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं bagha के चाचा के वहाँ, जिनका नाम है नटवरलाल प्रभाशंकर उदय वाला, और प्यार से हम उनको नट्टू काका बुलाते हैं। वैसे तो वो bagha के चाचा लगते हैं, लेकिन मेरी बात मानो गाइस, नट्टू काका bagha से बहुत ज्यादा अमीर है। bagha तो उनके सामने कुछ भी नहीं है। उनके पास खुद का घर है, खुद का खेत है, और वो खेती भी ट्रैक्टर से करते हैं। ये सब तो ठीक है गाइस, उनके पास तो एक पूरे कुत्तों की फौज भी है, जिससे मेरे को बहुत ही ज्यादा डर लगता है। लगता है आपको मेरी बात पे यकीन नहीं हो रहा है, तो रुक जाओ मैं आपको लाइव दिखाई देता हूँ ना। तो ये देखो गाइस, आपके सामने जो आपको घर दिख रहा है वो ही bagha के चाचा का घर है, और खेत में जो आपको काम करते हुए आदमी दिख रहा है वो ही bagha के चाचा है। मुझे मालूम है अभी आप सोच रहे होंगे कि bagha के चाचा इतने अमीर है तो bagha मेरे यहाँ क्यों काम करता है। तो गाइज इसके पीछे एक बहुत ही लंबी कहानी है जो मैं आपको और कभी बताऊंगा, क्योंकि अपने पास टाइम नहीं है। अपने को जो ट्रैक्टर खड़ा हुआ दिख रहा है ना, वो चुरा के भागना है। लेकिन यार कैसे चुराऊं, क्योंकि bagha के चाचा नट्टू काका खेत में ही काम कर रहे हैं। अगर मैं उनके सामने ट्रैक्टर चोरी करने की कोशिश करूंगा तो हो सकता है वो अपने कुत्ते मेरे पीछे पड़वा दें। नहीं नहीं भाई, मैं रिस्क लेने नहीं वाला, मेरे को उनके अंदर जाने का वेट करना पड़ेगा।
One hour later.
Okay guys, finally आधा घंटा वेट करने के बाद bagha के चाचा घर के अंदर चले गए हैं। देखो वो रहे। अब मेरे हिसाब से अपना रास्ता साफ है। अरे नहीं दया, अपन ही कुत्तों की फौज के बारे में तो भूल ही गए। क्या मालूम अपन ट्रैक्टर चोरी करने जाए और ये अपने पीछे लपक जाए। लेकिन यार इसके अलावा कोई रास्ता भी तो नहीं है। चलो एक काम करते हैं, थोड़ा सा रिस्क लेके देखते हैं, क्योंकि मैंने सुना है डर के आगे जीत है। ओके गाइस, फाइनली अपन अंदर तो आ गए हैं, और बाबूजी के आशीर्वाद से कुत्ते से मेरे को देख के भौंक रहे हैं, मेरे पे लपक नहीं रहे। अरे दया ये देख, यहाँ पर कुत्तों की फौज में कुत्ते का पिल्ला भी है। यार कितना क्यूट है ये। ओ लू मेरे प्यारे, ओ लू सौरव दादा आ गए हैं।
रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो, तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
अरे दया फोकस क्या टाइम करने लग जाता है यार तू। अपन यहाँ पर ट्रैक्टर चोरी करने आए हैं, कोई कुत्तों के पिल्लों से खेलने नहीं आए, तो इसलिए bagha के चाचा के आने से पहले अपन ये ट्रैक्टर उठा लेते हैं। लेकिन दया मुझे एक बात समझ नहीं आ रही कि ये ट्रैक्टर के साथ खेत में ये सब चीजें क्या रखी हैं, ये सब चीजें भी क्या खेती करने में काम आती हैं? अरे दया ये देख, ये तो अपनी वो जीप जैसी लग रही है। ट्रैक्टर को छोड़ो, अपन तो ये उठा के ले चलते हैं। अरे नहीं यार, अभी तो अपन ट्रैक्टर ही उठा के ले चलते हैं, क्योंकि वो bagha बहुत संख्या आदमी है, फिर वो खेती नहीं करेगा। वैसे भी अपन कहाँ इन सब चीजों में दिमाग लगा रहे हैं यार, खेती bagha को करना है, अपने को थोड़ी ना करना है। और bagha ने भी सिर्फ ट्रैक्टर की मांग करी थी, उसको ट्रैक्टर उठा के दे देते हैं। चलो भाई ट्रैक्टर चालू कर लिया है अपन ने, और बाबूजी के आशीर्वाद से ही कुत्ते भी नहीं लपके और bagha के चाचा घर के बाहर भी नहीं आए, तो इसलिए ये पतली गली से ट्रैक्टर को चुपचाप से निकाल लेते हैं। अरे यार ये सब कुत्ते ट्रैक्टर के पीछे क्यों आ रहे हैं? अरे दया वो अपने पीछे नहीं आ रहे, वो अपने पीछे लपक चुके हैं। चलो भाई फटाफट से ट्रैक्टर भगाओ। कि हाँ यार हमेशा मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, सब कुछ बढ़िया चलते चलते हमेशा एंड में तो कबाड़ा होता ही है। अहिला ये कुत्ते तो मेरे पिछवाड़े पर काट रहे हैं। अरे ट्रैक्टर तेज भागना मेरे भाई, तुझसे तेज तो कछुआ भाग लेता है। दया मेरे को तो समझ ही नहीं आ रहा है कुत्तों से मैं अपना पीछा कैसे छुड़ाऊं। ओहो यार शिट, पानी में क्या उतर गया मैं, कहीं ट्रैक्टर के इंजन में पानी घुस गया ना तो ट्रैक्टर की वाट लग जाएगी। अरे एक सेकंड, ये सब कुत्ते कहाँ भग गए? ओह यार ये तो कमाल हो गया, सारे कुत्तों ने मेरे पीछे पानी में डुबकी मार दी। अब शायद अपन सेफ है। अरे काय का सेफ, भागो। अरे यार ये सब कुत्ते वो पानी में डूब के मर क्यों नहीं गए, अभी भी मेरे पीछे पड़े हुए। दया अपन तो एक काम करते हैं, ट्रैक्टर को सीधा पोर्टल के अंदर ले चलते हैं तो ही अपन बच पाएंगे, वरना अपन यहीं टपक जाएंगे। अरे शिट यार, ये पोर्टल के सामने भी एक कुत्ता खड़ा हुआ है, लगता है इसको अपनी बंदूक से टपकाना पड़ेगा। अरे ये कुत्ते लोग कौन से च्यवनप्राश खा के आए, बंदूक से भी नहीं मर रहे। लो ये भी मेरे पीछे लपक गया। चल दया फटाफट से पोर्टल के अंदर डुबकी मार दे। ओके गाइस अपन पोर्टल से बाहर तो आ गए हैं, लेकिन एक सेकंड, ये मैं कौन सी जगह टेलीपोर्ट हो गया यार? अरे दया अपन तो ये बंगाली बाबा की झोपड़ी के पास टेलीपोर्ट हो गए। लगता है पोर्टल ने अपने को गलत जगह टेलीपोर्ट कर दिया, लेकिन चलो कोई नहीं, वैसे भी अपना घर बाजू में ही है, अपन ट्रैक्टर चला के ही पहुंच जाएंगे। पर एक सेकंड, मैं यहाँ पर टेलीपोर्ट हो ही गया हूँ तो बाबा से भी मिल लेता हूँ। और बाबा जी सब मजा मा?
पहली फुर्सत में निकल।
सही में यार ये बाबा बहुत मतलबी आदमी है, जब काम होता है ना जब भी ढंग से बात करता है, वरना यूं तो कभी भाव ही नहीं देता। और वैसे भी जहाँ पर मेरी इज्जत नहीं होती ना वहाँ पर मैं जरा सा भी नहीं रुकता, तो इसलिए चलो दया यहाँ से। सही में यार मानना पड़ेगा ट्रैक्टर तो बड़ा ही मजबूत क्वालिटी का है, तकरीबन एक डेढ़ लाख रुपए का होगा। बस इसमें सिर्फ दो ही चीज खराब है, पहली तो है इसकी स्पीड और दूसरा है ये धुआं जो सीधा मेरे मुंह में आ रहा है। <coughs> होगी गाइस काफी ही मुसीबतें उठाने के बाद हम ट्रैक्टर लेके आ ही गए।
Just then.
सही में यार वो कुत्तों ने मेरे को ऐसी ऐसी जगह काटा कि मैं आपको बता नहीं सकता गाइस। लेकिन चलो ठीक है, कम से कम अपना काम तो हो गया ना। bagha को तो मालूम भी नहीं होगा कि अपन उसको उसके चाचा के ट्रैक्टर चिपका रहे हैं। ये bagha बाहर चले जा, तेरे लिए ट्रैक्टर लेके आ गया मैं, बाहर जाने का बोला था ये दे दिया। सेठ जी मेरे को ट्रैक्टर मेरे खेत में लाके दो। अरे यार ये bagha की डिमांड तो बढ़ती जा रही है, लेकिन चलो कोई ना, उसका birthday है तो उसकी ये विश भी पूरी कर देते हैं। बस अपने को ट्रैक्टर अंदर ही ले जाना है ना, तो ले जाएंगे। तो क्या अगर मैं ट्रैक्टर को ऐसे चला के ले जाऊंगा तो ट्रैक्टर घर में नहीं आने वाला, क्योंकि घर बहुत छोटा है, तो इसलिए मेरे को इसको उठा के ले जाना पड़ेगा। देख रहे हो गाइस मेरी पावर, ये तो कुछ भी नहीं, मैं तो एक हाथ से भी उठा सकता हूँ और साथ में ही सेटअप भी लगा सकता हूँ। वन टू वन। पता है ये पावर का राज क्या है? कुछ भी नहीं, बाबूजी का चूरन। चलो भाई बहुत बातें कर लिए, थोड़ा सा काम कर लेते हैं। तो क्या अपन ट्रैक्टर को घर के अंदर से तो ले जा नहीं सकते, तो इसलिए अपने को इसको बाहर की साइड से ले जाना पड़ेगा।
जो लोग ये वीडियो देख रहा है ना, प्लीज मत देख, अगर देख रहे हो ना तो प्लीज इसको लाइक और फॉलो करके आगे बढ़ा दीजिए। ये लड़का बहुत ही मेहनत कर रहा है।
ओके चलो अपन यहाँ तो पहुंच गए हैं, अब इस ट्रैक्टर को यहीं पटक देते हैं। परफेक्ट। चल bagha अब तो खुश है ना, अब क्या मांग रहा है यार ये? सेठ जी तुम्हारी किडनी निकाल के दो, मेरे को आईफोन थर्टीन खरीदना है। गाइस bagha की ये डिमांड सुनने के बाद मेरी किडनी में तो हार्ट अटैक आ गया है।